मुसल्मानों का चार फीसद रिजरुवेशन रद कर दिया गया ऐसा लगता है कि आप धीरे-धीरे मुसल्मानों को दूसरे नंबर के शहरी की तरफ धकिला जा रहा है वैसे भी किसी भी तरह की न्यूज आप पेश करो एतराजात कुछ लोगों को जरूर होते हैं जब हक्किकत बताई चाहे तो इन्हें ऐसा लगता है कि हम डरा रहें सुशल मेडिया का है लहाँ सुशल मेडिया के जरिये मुसल्मानों के आवाज को बुलंद करने की कोशिश है बहुत सारे कर रहाहें घर ज дав कोई बोलते हैं तो एस रादाद कि यह जाते हैं लिहाँ में ईकनात हुकुमत ने बड़ा जीब फैसला लेते हुए मुसल्मानों को लेकर चार फीसद रिसरवेशन रद किया इससे मालूम होता है कि किस तरह के नफरत इनके दिलों जहन में है इसको मैसूस भी क्या जा सकता है मुसलिम समाज बले ही कव्मी सत्व पर बेहिस नजर आ रही हो या फिर दुनिया परस्ती का नशाइन के दिलों जहन में हो लेकिन तालिम मैदान में अब धीरे थी रही सही आगे बढ़ते हुए देख की जा रही थी 1994 में जेडियस हकुमत की जानिब से मुसल्मानों को चार फीसद रिजर्वेशन टूबी के तहट दी जा रही थी और इसका सालाना बजट 2200 करोण रुपे के करीब बताय जाता रहा लिहाजा इस चार फीसद रिजर्वेशन का फायता भी मुसलिम समाज को हुआ और वो ताल हुलते इससे पहले भी दी गई और भी दी जा रही है लेकिन भाजपा हिंदुत्वा और मुसलिम मुखालिफ की आलम बादार बनकर अपने आपको पेश करती है और एक मुनजम साजिश के तहत अंजाम भी देती रही बंब युकुमत ने इस रिजर्वेशन को खत्मतों कि कि आई और फिर जखमा पर नमक की तरफ वक्कलिगार लिंगायत समाज में चार की जगह छे फिसद और लिंगायत को पांच फिसद की जगह साथ फिसद यानि जो मुसल्मानों के चार फिसद थे वह इन्हें दो-दो फिसद करके तक्सीम कर दिया गया यानि मुसल्मानों का ख़ीन कर दिगर जातियों को दिया गया ताकि मुसलमानों से दुश्मनिय और अक्सरिय समाज को खुश करना इस तरह दोनों कामों को आसानी के साथ अंजाम दिया गया आखिर 2B केटेगरी है क्या और कितना बड़ा नुकसान मुसलिम समाज को हुआ और किस तरह से ये फायदा उठाया भी जा रहा तो तक्रीबन स्कूलों में पढ़ने वाले मुसलिम तलबा तालिवात प्रीमेट्रिक ए पोस्टमेट्रिक स्कॉलर्शिप हासिल करते आए और व फील्ड पीएचडी के लिए फेलोशेप इसी स्कीम के तहर कुछ मुसल्मानों को इससे फायदा हासिल हो रहा था स्रमशक्ति गंदा का लेंड टैक्सी और अटोरिक्षा लोन भी हासिल हुआ कर थे लिहाज आभी ने रोक दिया गया है कहा यह भी जा रहा है कि बम्मई हु में पहचाना था तारीकी जाइज के बनियाद पर उनिस से चौराने में पिछड़वर्गों को टूबी कैटेगरी में मुसल्मानों को शामिल किया गया लिहाज आसी आसी मुफाथ हासिल करने के लिए भाचपा बम्मई हुकूमत ने चार फीसद रिजर्वेशन को रद कर दिया इस टूबी रिजर्वेशन को रद करके दो दिन से भी जायद अर्सा घुजरा लेकिन मुसलिम समाज में किसी तरह का कोई रद्यामल अब तक तो नज़र नहीं आ रहा कुछ जगह पर मिटिंगे लेने के खबरें बातें मशोरें हासिल तो हो रहें लेकिन कोई ऐसा किसी तरह का बयान देखा नहीं गया कुछ लोग रमजान की बात कर रहें तो कुछ लोग इलक्षन की अब मुसल्मानों की हमायतिक कहलाने वाली कॉंग्रेस हो या खुद जेडियास यमायम अब तक एतजाज के मुड में दिखाई नहीं देरी कुल तस्वीर का जैसा लिया जाए तो मुसल्मान दूसरे शेहरी की तरफ धकेलते वे देखा जा रहा है अगर इसी तरह हुकूमत शराइए मसाइल में दीनी मसाइल में साथ में रोजबरा की जिन्दगी में भी दखल अंदाजी होने लगे तो इसे क्या कहा जा सकता है इसी दरम्यान कल यूपी जंदल के गुंडों की हमायत है तस्वीर साफ होती जाए अब मुसल्मान इस मुल्क में दूसरी शहरी बनने के कागार पर पहुंच चुके कोई जगह पर आयतायाज के खबरे हासिल हो रही है लेकिन बड़े ही धीमे आवाज में इतराजाद दर्च किये जा रहे हैं यकीन मजाहिब के लिए कितना फीसद रिजर्वेशन है इसे किसी भी मुसल्मान को एतराज नहीं है पर मुसल्मानों का चार फीसद रिजर्वेशन रद करके वकलिगवा कोई नहीं में से दो फीसद और लिंगायत को भी मुसल्मानों के रिजर्वेशन से साथ फीसद करना कहां तक दुरूस है यह सीएस्टी को भी रिजर्वेशन में इजाफा करके इनके भी होट हासिल करने की कोशिश भाजपा की जानिब से की गई है एक रिपोर्ट के मताबिक मुसलिम लड़का लड़की तालीम मेदान में आगे बढ़ रहे हैं कई आई एस आई पीए सबसरों में इजाफा होने की तरह भी हासिल हो रही है और मुसल्मानों का इस तरह बढ़ना एक बाइस अफ़कर बात कह सकते हैं हिजाब का मसला उठा कर मुसलिम लड़कियों को तालीम से रोकने की कोशिश की गई और अब तो रिजर्वेशन को ही खत्म करके हर लिहाज से माजूर करने की कोशिश की गई है इतना तो जरूर है कि मुसलिम समाज किसी सहारे का मौताज नहीं है अब तो हज की सबसरी को भ भम को लगता है कि सबसडरी मार्श की तरकी को रोका जा सकता है क्योंके इसके लिए तो इसका रभी का भी एक इसारह जहां का मालिक है लहाजा जो कोशिश फिरकापरस्तों की जानिव से की जा रही है इसे नाकाम करने के लिए मुसल्मानों को मुतहिद होकर अपना अलग तालिमी माशी समाज इस्तमाईयत को कायम करने की कोशिश करे कावम अगर गहरत मन रहेगी तो साजिश घुटों के बल नाकाम होंगी लेहाद मुसल्मानों को दूसरे नंबर का शेहरी बनाने की साजिश ए भी एक कड़ी है जिसे समझ कर अख़दाम करने की जुरूत है और मुसल्मानों को बड़े सोच समझ कर संजीदगी से फैसले लेने का वक्त है वरना तुमारी दास्ता तक ना होगी दास्तानों में आज का मोजों कैसा लगा इस पर जरूर कमेंट करें इतिहाद नहीं देखने के लिए शुक्रिया अल्लाफिस आज लाजपत नगर के अंदर यह रस्तोगी इंटर कॉलिज के पास एक जाकिर नाम के व्यक्ति का अपना निजी मकान है उसके अंदर उसके द्वारा मुस्लिम समाज के लोगों को बुला कर और नई परंपरा डाल कर यहां नमाज अदा कराई जा रही है जिसका विरोध स्थानिय लोगों ने और राष्टिय बजरंगल के कारगटाओं ने सब ने मिलकर सामुई क्रूप से किया है हम कोई भी नई परंपरा नहीं पढ़ने देंगे इस सहर के अंदर आसांती भेलाने वालों पर हमने शुरुबात से कहिए कि मुकदमा लिखा जाए जो लोग सहर की सांती को भंग करना चाहते हैं उन पर मुकदमा लिखा जाए जो भी प्रसास्निक और सास्निक अधिकारी यहां आए हैं हमने उन से कहिए पुलिस के अधिकारियों से कि जिन्होंने नई परंपरा डलवाने का प्रयास करा है सहर की सांती को भंग करने का प्रयास किया है उन पर मुकदमा दर्जोना चाहिए प्रण जी आपको कैसे पता चला हमें इस्थानिय लोगों से जानकाई लगी उन्होंने फोटू बताएं उन्होंने फोटू खीचके भेज़े हैं उनके फोटू तक हैं नमाज अधा करने के यह नई परंपरा बिलकुल नहीं पढ़ने देंगे और लाजपदनगर में पू मुकदमा दर्ज होगा जिन्होंने नहीं परंपरा पढ़वाई है इन पर मुकदमा दर्ज होगा और अगर नहीं हुआ तो फिर राष्ट्य बजरंग दल अंदोलन करेगा साथ नहीं बनाल नहीं पर दो घॉन पर प्रण करेगा सबस्क्राइब करेगा साथ बढ़वाई है का जिस का झाला है